Hello friend, welcome to Dev Technical. तो आपका नया, आपका अपना चैनल DEV TECHNICAL फिर से एक नया वीडियो के साथ आपका स्वागत है। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें और कमेंट सेक्शन में आपके और यूज़फुल हो तो कमेंट सेक्शन में प्लीज़ कमेंट करें और अगर यूज़फुल हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करें। तो आज का टॉपिक है फ्रेंड अपन डिप्लोमा, आफ्टर Diploma ke bad क्या क्या होता है, आपको क्या क्या बेनिफिट मिलता है, या आप फर्स्ट, फर्स्ट से फर्स्ट ईयर में हो या सेकंड ईयर में हो या फाइनल ईयर में हो, तो आपको Diploma ke bad क्या करना है, या Diploma करने वाले स्टूडेंट के लिए है कि Diploma करने के बाद आपको क्या क्या ऑप्शन मिलेगा, कौन कौन सा ऑप्शन मिलेगा, वो सब है इसमें। तो मैं आपको बता दूँगा, तो आप कंटिन्यू इसको देखते रहो, अंत एंड तक बने रहे, आपको संपूर्ण जानकारी दूंगा, ठीक है। तो फ्रेंड पहले पहले बात है हम ब्रांच, तो कौन कौन से ब्रांच आपको ऊपर में दिख रहा है वो सब ब्रांच अपने अप्लाई कर सकते हैं। जो तीन साल का कोर्स किया है Diploma में, तीन साल का अपना किया है, वो लोग ही इसमें अप्लाई करेंगे। तो उसमें हम लोग बताएंगे कि गवर्नमेंट जॉब अपॉर्चुनिटीज़ और प्राइवेट जॉब अपॉर्चुनिटीज़, B.Tech करें तो B.Tech के लिए कौन कौन से ऑप्शन है उसके लिए भी बताऊँगा, और सैलरी कितना होता है, प्राइवेट जॉब में कितना होता है, गवर्नमेंट जॉब में कितना होता है, वो सबका आपका जानकारी एक वीडियो में सब मिल जाएगा। तो प्लीज़ एंड तक बने। देखो क्या क्या होता है, पहले तो ब्रांच ऊपर में लिखा है आपको देखना, उसके बाद पॉइंट, अपना कौन कौन से पॉइंट होता है, जो अपना करियर का पॉइंट कौन कौन सा है, प्राइवेट जॉब अपॉर्चुनिटीज़ और गवर्नमेंट जॉब अपॉर्चुनिटीज, ठीक है। उसका B.Tech, तो B.Tech क्यों करे या क्या करे, इसके B.Tech के लिए क्या करना होगा, कौन कौन सा ऑप्शन है, आपको मैं बेसिक B.Tech करने के लिए बहुत ही अच्छा ऑप्शन बताऊंगा, देखना लास्ट तक। तो सैलरी भी बताऊंगा कि प्राइवेट जॉब में कितना मिलता है और गवर्नमेंट जॉब में मिलता है। तो देखो फ्रेंड, आती है फ्रेंड गवर्नमेंट जॉब अपॉर्चुनिटी में कौन कौन से आपको पॉइंट मिलता है। तो पहला सेंट्रल जेई, सेंट्रल के बाद STATE JE, सेंट्रल जेई में SSC JE और ये इसरो का जेई है, डीआरडीओ का जेई है या पीएसयूएस का जेई है। ये सेंट्रल गवर्नमेंट का, इसका पेमेंट भी अच्छा होता है फ्रेंड, और इसके लिए आपको एग्जाम फाइट करना पड़ता है, उसके बाद ही आपको इसका सैलरी बहुत ही अच्छा होता है। उसके बाद आती है स्टेट लेवल की जेई, जो ये अपना स्टेट है, स्टेट के अंतर्गत अपना राज्य है, जैसे छत्तीसगढ़ तो छत्तीसगढ़ के अलग अलग राज्य का अलग अलग होता है। उसके बाद आती है friend other government section. Other government section में power, power guard, P W, P W D, ये तो अपना नाम ही है जो सुने होंगे, N S S O, D M R C या M R C, Delhi, Delhi metro, D M R C Delhi metro, B S L, ये तो आपको सुने हुए नाम। ये भैया बहुत अच्छा, आपको इसमें जाओगे तो आपको इतना एजुकेशन मतलब एजुकेटेड भी रहोगे, ठीक है, तो इसका आपको एक सम्मान मिलेगा, ठीक है, अच्छा पोस्ट है। तो उसके बाद आती है इंडियन रेलवे, ये सब आपको बता रहा हूँ। इंडियन रेलवे में RRB JE, ये भी SSC JE और RRB JE का पेमेंट लगभग समान होता है, ठीक है। इसमें लोड थोड़ा ज़्यादा होता है, पर इंडियन रेलवे में RRB JE और लोको पायलट आता है भैया। लोको पायलट क्या है, लोको पायलट को RRB JE से थोड़ा कम मिलता है पेमेंट, पर उसका भी पेमेंट अच्छा होता है। उसके बाद आरआरबी टेक्नीशियन, ठीक है, आरआरबी टेक्नीशियन में क्या होता है फ्रेंड, उसमें, उसमें थोड़ा काम हार्ड होता है। क्यों हार्ड होता है, उसमें टेक्नीशि-, टेक्निकल स्टूडेंट ही जा सक-, जाएंगे आफ्टर Diploma ke bad, और उसमें क्या है आपको दिए रहेंगे कि, अ, कुछ काम है, रेलवे में कुछ काम, वो सब आप वो काम करेंगे। उसके बाद आती है फ्रेंड अपन प्राइवेट जॉब सेक्शन में क्या क्या करें प्राइवेट में, तो पहला फ्रेंड ऑटोमोबाइल, ऑटोमोबाइल, ठीक है। तो ऑटोमोबाइल में क्या इंडस्ट्री में, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में देखो अब Maruti Suzuki, Ashoka Leyland, Toyota, Tata Motors, Bajaj, Mahindra, ये सब आपको नामी कंपनी है जो आप सुनो सुने हो, ठीक है। इसमें जाओगे तो देखो ये आप इसमें बड़े बड़े कंपनी सुने हो, इसमें प्राइवेट जॉब में अगर आपको गवर्नमेंट जॉब में नहीं आया नाम तो प्राइवेट जॉब में आप अप्लाई कर सकते हो। ये लोग आपको कैंपस लगा के थ्रू आपको कॉलेज में बुलाया, कॉलेज में आएगा, या जैसे कॉलेज में आपको कैंपस प्रोवाइड नहीं हो रहा है कॉलेज में, तो आप बीच बीच में ये अपन अपन वैकेंसी खोलते रहते हैं, तो आप अप्लाई कर देना, ठीक है, वहाँ से भी मिल जाएगा। और एक, एक, एक बात आती है कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री, ठीक है, ऑल सीमेंट इंडस्ट्री, ठीक है। कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में का ऑल सीमेंट इंडस्ट्री, जो सीमेंट वगैरह का जो बनाते हैं वो सब जितने भी उसमें भी आप अप्लाई कर सकते हो प्राइवेट सेक्शन में। उसके बाद आती है फ्रेंड कम्युनिकेशन इंडस्ट्री। तो कम्युनिकेशन इंडस्ट्री में जैसे एयरटेल है, रिलायंस है, आइडिया आदि, ये सब क्या होता है, इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। एयरटेल, रिलायंस ये बीच बीच में खोलते हैं, तो कम्युनिकेशन स्किल में आप इंफॉर्मेशन वो इंजीनियरिंग लोग जो करियर आता है वो लोग आ सकते हैं, ठीक है, इसमें कर सकते हैं। और कंप्यूटर इसमें सी एस ब्रांच मुख्यतः है। कंप्यूटर इंजीनियरिंग में क्या करना है आपको, Microsoft, T S S, H C L, Wipro, X, ये सभी आप कर सकते हैं फ्रेंड, ठीक है। तो ये अपन ये कर सकते हैं, इसमें भी अप्लाई करते हैं, ये प्राइवेट जॉब सेक्शन में है, तो ये सब है, ठीक है। तीसरा ऑप्शन आपके पास आता है फ्रेंड B.Tech. B.Tech करियर कैसे करें अपने करियर के लिए, तो पहला है स्टेट यूनिवर्सिटी है, उसको सेंट्रल यूनिवर्सिटी। तो आप स्टेट यूनिवर्सिटी और सेंट्रल यूनिवर्सिटी में कैसे अप्लाई करेंगे भैया बता रहे हैं। तो आपका स्टेट यूनिवर्सिटी के लिए अलग एग्जाम, अपने स्टेट के लेवल का जो भी कॉलेज रहेगा, यूनिवर्सिटी होगा, वो अपना एग्जाम दिलाएगा। तो आपका लेटर एंट्री से बीटेक फोर चार, चार साल का होता है, मतलब आठ सेमेस्टर चार साल का होता है, उसमें आप दो सेमेस्टर कटअप, मतलब एक साल का आपका गैप रहेगा। आप पेपर दिलाने के बाद एक साल आपका, चार साल का, तीन साल के आप बीटेक आप डिप्लोमा में कर चुके हैं, ठीक है। और इसमें सेंट्रल में भी ऐसा होगा फ्रेंड, लेकिन सेंट्रल का पेपर थोड़ा अलग होगा और स्टेट का अलग, क्योंकि सेंट्रल को आपको ऑल इंडिया से फाइट करना है और स्टेट को आपको और अपने स्टेट के अंतर्गत करना है। तो सेंट्रल के लिए फ्रेंड मैं बता दूँ तो नामी कॉलेज है, स्टेट यूनिवर्सिटी आपको स्टेट में जो जो यूनिवर्सिटी होगा उसके हिसाब से आप कर सकते हो। अदर अदर अलग अलग, जैसे सीजी में, सीजी में अलग यूनिवर्सिटी होगा, यूपी में अलग होगा, एमपी में अलग होगा, तो आपका यूनिवर्सिटी अलग अलग होगा। लेकिन सेंट्रल यूनिवर्सिटी जो पूरा ऑल इंडिया में है वो वो है friend B H U, D U, N I V, G M I या अदर, ये सब यूनिवर्सिटी आपका नामी यूनिवर्सिटी है। उसके बाद एक ऑप्शन आता है आपके पास फ्रेंड, बेस्ट ऑप्शन मानता हूँ मैं इसको, क्योंकि मैं ये इसमें खुद बता रहा हूँ, ठीक है। तो तीसरा ऑप्शन है फ्रेंड देखो M A M I E, ये क्या है, जॉब के साथ साथ आप बीटेक कर सकते हो। भैया कितना अच्छा बात है कि आपका पेमेंट भी आ रहा है, आप उसे पढ़ाई भी कर रहे हो, आपका घर खर्चा भी नहीं कर रहा है, तो ये जॉब के साथ साथ आप बीटेक भी कर सकते हो। ये आप बहुत ही अच्छा ऑप्शन। देखो आप कैसे करोगे, जॉब तो करते रहोगे, साथ में आप B.Tech के लिए अप्लाई करो और पेपर टाइम में पेपर दिला सकते हो। तो ये भी आप अच्छा ऑप्शन है फ्रेंड, ये मैं बेस्ट ऑप्शन मानता हूँ। थर्ड पॉइंट में बात करते हैं फ्रेंड सैलरी। सैलरी मतलब आपके पास जो कर रहा होगा उसका सैलरी कितना होगा। तो सैलरी के लिए देखो फ्रेंड क्या है, गवर्नमेंट जॉब में पैंतालीस हज़ार प्लस, देखो कितना अच्छा है, मतलब हर एक मनी पर देखो पैंतालीस हज़ार प्लस पहले कम मिल जाता, अब मिल रहा है पैंतालीस हज़ार प्लस। देखो पैंतालीस हज़ार तो कम से कम पैंतालीस से अधिक मिलेगा। तो सोचो कितना पेमेंट है अपने गवर्नमेंट सेक्शन में, और आपको एक अच्छे बड़े अधिकारी के रूप में माना जाएगा, क्योंकि आप इसका क्वालिफाई किया बहुत हार्ड होता है इसका गवर्नमेंट जॉब के लिए, इसका पेपर दिलाना पड़ता है। तो जी उसके बाद आती है प्राइवेट सेक्शन में, इसका दस हज़ार से पंद्रह हज़ार प्लस होता है फ्रेंड। तो वो मिनिमम दस हज़ार से होता है, दस हज़ार से ओवर होगा और पंद्रह हज़ार से ओवर होगा। देखो फ्रेंड, प्राइवेट सेक्टर में क्या होता है कि दस हज़ार शुरू में अर्निंग में इतना होता है, लेकिन आपका एक्सपीरियंस होगा, जितना ज़्यादा अनुभव होगा आपका पेमेंट उतना ही बढ़ता जाएगा। ठीक है, आप पहले ये मत सोचना कि मुझे कम मिल रहा है पेमेंट, उसको ध्यान मत देना, क्योंकि आप एक इंडस्ट्री से दूसरी इंडस्ट्री में फिर अप्लाई करें तो आपका एक्सपीरियंस हो जाएगा कि एक साल का या दो साल का इसकी इंडस्ट्री में कार्य किया हूँ, तो आपको उस दूसरी इंडस्ट्री में आपका पेमेंट ये दस पंद्रह हज़ार से आपको बीस पच्चीस हज़ार से ज़्यादा होगा। ऐसे एक्सपीरियंस के ऊपर आपका पेमेंट बढ़ सकता है। ये कई जगह में तो नब्बे हज़ार तक भी होता है फ्रेंड, तो उसको ध्यान मत देना कि कम है शुरू में, क्योंकि अंत तक बढ़ता है ये आपका एक्सपीरियंस ऊपर। ठीक है, देखो Diploma के बाद इतना सारा आपको अपने जैसे मिलता है कि ऑप्शन मिलता है, ये ये होगा। ठीक है, तो भैया कोई चीज़ व्यर्थ नहीं होता। डिप्लोमा कई लोगों को होता है डिप्लोमा करके क्या करोगे, तो भैया इतना सारा ऑप्शन है एक एक में। और देखो लोको पायलट कभी आरआरबी का प्लीज़ कमेंट करना, तो मैं एक वीडियो बनाऊंगा। Thanks for watching, please like share comment comment कीजिएगा और वीडियो के लिए तो please thank you, please like share and subscribe जरूर करें। Thanks.